Cine Ink podcast.
आप सुन रहे हैं Cineink की पॉडकास्ट सीरीज Musafir Ki Diary। आमतौर पर लोग दुनिया की सैर पर निकलते हैं दुनिया देखने के लिए, लेकिन मशहूर नॉवेल निगार, कहानीकार और filmdirector Khwaja Ahmad Abbas जब सन 1938 में बम्बई से पानी के जहाज़ पर दुनिया देखने निकले तो उन्होंने अपने सफ़र में सैर के अलावा दो मकसद और शामिल किए, अपने पढ़ने वालों को दुनिया दिखाना और साथ ही दुनिया को अपने गुलाम लेकिन महान मुल्क हिंदुस्तान की बेकसी का हाल सुनाना। इसीलिए उनका safarnama Musafir Ki Diary उर्दू ज़बान का पहला मॉडर्न safarnama माना जाता है, जिसमें अपने वक्त की सियासत और सयाहत यानी पॉलिटिक्स और टूरिज्म दोनों का बड़ा हसीन मिलन है। इंग्लैंड के सफ़र के बाद अब Abbas साहब हिंदुस्तान लौटने की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन निहायत मुख्तलिफ तरीके से। Musafir Ki Diary सत्रहवां एपिसोड पेश कर रहे हैं Pervaiz Alam.
Hail Hitler. Paris, पाँच November. समंदर के रास्ते तो हिंदुस्तान सभी वापस जाते हैं, मैं खुश्की के रास्ते जा रहा हूँ। शाम को छह बजे Paris से रेल रवाना हुई। ज़्यादा भीड़ नहीं थी। एक कोने में मैं दुबक कर सो गया। रात के कोई बारह बजे थे कि करख्त आवाज़ ने जगा दिया, Hail Hitler. मैंने आंखें खोलकर देखा तो एक जर्मन फौजी अफसर वर्दी पहने खौफनाक मूछों पर ताव दिए खड़ा है और Hail Hitler, Hail Hitler के नारे लगा रहा है। मौजूदा Germany में हर शख्स के दिमाग और हर शख्स की ज़बान पर हिटलर सवार है। सलाम अलैक, नमस्ते, कोनिश के बजाय Hail Hitler ही कहना पड़ता है, जिसके मानी हिटलर जिंदाबाद समझिए। मैं हिटलर जिंदाबाद क्यों कहता? मैंने अफसर के सलाम का जवाब ये कहकर दिया, Mahatma Gandhi Ki Jai. वो समझा यही मेरे मुल्क का दस्तूर होगा, इसलिए कोई एतराज़ न किया और मुआयने के लिए पासपोर्ट तलब किया। सामान की तलाशी ली तो उसको बड़ा ताज्जुब हुआ कि मेरे पास एक छोटे से अटैची केस जिसमें कि चंद कमीज़ और दो रात के सोने के पजामे और लिखने पढ़ने का सामान है और टाइपराइटर के सिवा और कुछ सामान था ही नहीं। अपना बाकी सामान मैंने बार बरदारी के जहाज़ से हिंदुस्तान रवाना कर दिया, वरना इस रेल के सफ़र में बड़ी दिक्कत होती। रेल कोई आधा घंटे तक Germany की सरहद पर खड़ी रही और फौजी अफसरों ने निहायत सख्ती और बदतमीज़ी के साथ मुसाफिरों के पासपोर्टों और सामान का मुआयना किया। इस मुल्क में दाखिल होते ही मालूम हो गया कि यहाँ फौजी हुकूमत है और गैर मुल्कियों को नफ़रत और हिकारत की निगाह से देखा जाता है।
नाज़ी शहर, Munich, छः November. सुबह के साढ़े छः बजे रेल यहाँ पहुँची। मैंने जर्मन इंग्लिश डिक्शनरी की मदद से स्टेशन के होटल में नाश्ता किया और सामान स्टेशन ही पर छोड़कर शहर की सैर को निकला। हर जगह झंडे, हर जगह स्वास्तिका के निशान, हर जगह हिटलर की तस्वीरें। इसको कहते हैं शख्सी हुकूमत, इसको कहते हैं डिक्टेटरशिप। Munich का शहर पुराना मगर साफ सुथरा और ख़ूबसूरत है। इतवार होने की वजह से आज शहर पर खामोशी छाई हुई है। सर्दी खूब है मगर आसमान साफ है, धूप निकली हुई है। हज़ारों बरस से ये शहर जर्मन तमद्दुन और आर्ट का गहवारा रहा है। यहाँ की तारीख़ी इमारतें, आर्ट गैलरियाँ और बागात काबिल दीद हैं। मगर आज Munich हिटलर की नाज़ी बरबरियत के गहवारा होने की वजह से मशहूर है। मैंने वो ज़मींदोज़ शराब खाना जाकर देखा जहाँ हिटलर ने तकरीरें करके अपनी नाज़ी पार्टी को कायम किया था। इस शहर में इन नाज़ियों ने कई बार कत्लो गारत का बाजार गर्म किया है और परसों इसी किस्म के किसी कारनामे की यादगार मनाई जाएगी। इसीलिए तमाम शहर को नाज़ी झंडों निशानों से सजाया गया है। हर जगह वर्दियाँ पहने हुए फौजी अफसर और नाज़ी पार्टी के मेंबर अकड़े हुए नजर आते हैं। एक आर्ट गैलरी को मैं देखने गया, मुसव्वरी के नादिर और नायाब नमूनों से भरी हुई है, मगर उनको देखने वाला मेरे सिवा एक और आदमी था जो शक्ल से कोई यहूदी मुसव्विर मालूम होता था। नाज़ी हुकूमत में जंग, कत्ल खून की तालीम दी जाती है, आर्ट को तबाह किया जाता है, लिटरेचर को जलाया जाता है। हिंदुस्तानी तालिब इल्म। घूमता घामता मैं तालिब इल्मों के एक हॉस्टल में पहुँच गया। यहाँ ज़्यादातर गैर मुल्की तालिब इल्म रहते हैं। दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि चंद हिंदुस्तानी भी हैं। तलाश करके उनको ढूंढ निकाला। पहले तो वो बड़े तपाक से मिले, मगर थोड़ी ही देर में जब उनको मालूम हुआ कि मैं अखबार बॉम्बे क्रॉनिकल का नुमाइंदा हूँ तो उन सबको कोई ना कोई काम याद आ गया। एक ने कहा मुझे लाइब्रेरी जाना है। दूसरा बोला माफ़ कीजिए, आप ऐसे गलत दिन आए हैं जब मुझे अपने प्रोफेसर से मिलने जाना है, वरना आपको ज़रूर शहर की सैर कराता। दो तीन लड़के रह गए और मुझसे हिटलर और नाज़ी हुकूमत की तारीफ़ करने लगे। <laughs> जब मैंने उनके नुक्ता ख्याल की तरदीद की और हिटलर के जुल्म और जब्र का जिक्र किया तो वो बहुत घबराए और कोई बहाना करके उठ खड़े हुए। जब मेरे हम कौम मुझको अकेला छोड़ गए तो मैंने चंद अमेरिकन तालिब इल्मों से दोस्ती की। उनमें से भी चंद हिटलर के मुआफ़िक थे, मगर इस वजह से उन्होंने मेरा बाइकआउट नहीं किया, बल्कि हर तरह से मेरी मदद की और मेरे साथ जाकर शहर की सैर कराई। शाम को मैं एक मोटर बस में मुज़ाफ़ात की सैर को गया। Munich के करीब ही एक पहाड़ी पर बख्तिसगादन का छोटा सा खूबसूरत गांव है। इस जगह हमने हिटलर का वो बंगला देखा जहां चैम्बरलेन साहब ने Europe के अमन को जर्मन के खूंख्वार हुक्मरान के हाथों बेच दिया।
Vienna. Vienna सात November. रात Munich से रवाना होकर सुबह Vienna पहुँचा। किसी ज़माने में ये शहर Europe की सबसे बड़ी सल्तनत का दारुल खिलाफा था। ऑस्ट्रिया के शहंशाह आधे Europe पर हुकूमत करते थे। आज ऑस्ट्रिया हिटलर के Germany का एक सूबा है। Vienna पर उसी तरह बर्लिन से हुकूमत की जाती है, जिस तरह दिल्ली पर लंदन से। Vienna पुरानी तारीखी इमारतों से भरा हुआ है। हर कदम पर अजीम शान महल, शानदार इमारतें, बागात, मुजस्समे और दूसरी तारीखी यादगारें नज़र आती हैं। पिछले साल तक दुनिया के कोने कोने से सयाह Vienna की सैर को आते थे। इस शहर की आधी आबादी का दारोमदार सयाहों की आमद रफ्त पर था। जब से ऑस्ट्रिया पर हिटलर ने कब्जा किया है, सयाहों की तादाद रोज़ बरोज़ कम होती जा रही है। इसके अलावा मुल्क की इक़्तिसादी ज़िंदगी पर भी जर्मन सरमाएदारों और जर्मन हुकूमत का तसल्लुत कायम हो चुका है। ऑस्ट्रिया की वही हालत है जो यूरोपियन हुकूमतों की एशियाई और अफ्रीकी नौआबादियात और मकबूजात की है। यहूदी। Vienna में बहुत सी दुकानें बंद मिली। उन पर बड़े बड़े पोस्टर लगे हुए हैं जिनसे मालूम होता है कि हुकूमत ने जबरन उनको बंद करा दिया है क्योंकि उनके मालिक यहूदी थे। यहूदियों की चंद छोटी छोटी दुकानें अब भी हैं, मगर उन पर भी पोस्टर लगे हैं जिनमें जर्मन नस्ल के शहरियों को ताकीद की गई है कि यहाँ से कोई ख़रीदो फरोख्त ना करें। मैं जानबूझकर एक यहूदी की दुकान में तस्वीरें खरीदने के लिए घुस गया। जब बाहर आया तो एक बावर्दी नाची नौजवान ने मुझे नहायत करख्त लहजे में डांटना शुरू किया। मगर ज़बान यार मन तुर्की वाला मजमून था, इसलिए मैंने जर्मन डिक्शनरी निकाली और उससे ये अल्फाज कह के कि मैं जर्मन नहीं बोल सकता, छुटकारा पाया। तमाम शहर की सड़कों के किनारे दोनों तरफ़ चलने फिरने वालों के आराम के लिए दरख्तों के नीचे बेंचें पड़ी हुई हैं। इन बेंचों पर मोटे मोटे सफ़ेद हरफों में लिखा हुआ है, सिर्फ़ आर्यन नस्ल के लोगों के लिए। कोई इन बेंचों पर नहीं बैठ सकता। मैंने देखा कि एक बुढ़िया यहूदन जो बाज़ार से तरकारी वगैरह का भारी थैला लटकाए आ रही थी, थक कर एक बेंच पर बैठ गई। फ़ौरन एक सिपाही ने आकर उसे उठा दिया और बुरी तरह से डांटा। मैंने सोचा, क्या यही मुहज़्ज़ब Europe है? क्या यही जर्मन तमद्दुन है? हिंदुस्तान में हम छूत छात और ज़ात पात की सख्तियों को दूर करने की कोशिश कर रहे हैं और Germany में नाज़ी हुकूमत उसी छूत छात को इख्तियार कर रही है। ये तो मुझे मालूम ही है कि नाज़ियों ने Germany और ऑस्ट्रिया के यहूदियों पर क्या क्या जुल्म ढाए हैं। उनको कत्ल किया गया है, जेलें यहूदियों से भर दी गई हैं, उनको बेघर, बेदर कर दिया गया है, उनकी दुकानों और कारोबार को जब्त कर लिया गया है। मगर फिर भी उस बुढ़िया का बेंच से उठाया जाना मुझे एक नाकाबिले बर्दाश्त जुल्म महसूस हुआ। Vienna में बहुत से खूबसूरत मनाजिर देखे, खुसूसन शहर के बाहर बागात का मंजर नहायत दिलकश है। मगर मैंने तय कर लिया कि अब फिर कभी Vienna न जाऊंगा, जब तक वहाँ बूढ़ी यहूदी औरतों को शहर की सड़कों के किनारे बेंचों पर बैठने की इजाज़त न होगी तब तक। हंगरी, आठ November. Vienna से Budapest का फासला ज़्यादा नहीं है। शाम को Vienna से रवाना हुआ और रात के नौ बजे हंगरी के सबसे बड़े शहर Budapest पहुंच गया। रास्ते में एक हमसफ़र ने एक होटल का नाम बता दिया था। फ़ौरन टैक्सी करके वहाँ पहुँचा तो मालूम हुआ कि शहर के सबसे बड़े और महंगे होटल में पहुँच गया हूँ। तीन रात का जागा हुआ था, इसलिए हिम्मत ना पड़ी कि इतनी रात गए कोई सस्ता होटल तलाश कर लूँ। एक छोटा सा कमरा तकरीबन दस रुपये रोज़ पर किराए पर लिया और खाना खाकर जो साफ और नर्म बिस्तर पर लेटा तो सुबह के नौ बजे आँख खुली। Budapest दरअसल एक शहर नहीं, दो शहर हैं। दरियाए डैन्यूब के एक किनारे पर बुदा आबाद है और दूसरे किनारे पर पेस्ट। हंगरी में ज़्यादातर जिप्सी कौम के लोग आबाद हैं, जिनकी शक्ल सूरत बहुत कुछ हम हिंदुस्तानियों से मिलती है। खाने में भी हमारी तरह मसाला पड़ा होता है और चटपटा होता है। इस शहर का चिड़ियाघर तमाम दुनिया में मशहूर है। इसको जाकर देखा, वाकई नहायत खूबसूरत और दिलकश बागात में जानवरों को रखा गया है। शाम को दरिया के किनारे भी बहुत खूबसूरत समा होता है। हंगरी का सबसे बड़ा कौमी मसला हिंदुस्तान की तरह ज़मींदारी का है। तमाम मुल्क की ज़मीन पर बड़े बड़े ज़मींदारों का कब्ज़ा है, जो गरीब किसानों पर तरह तरह के जुल्म करते हैं। दौलत सिमट कर चंद सौ ख़ानदानों में आ गई है और बाकी तमाम आबादी बड़ी मुफलिसी की ज़िंदगी गुजारती है। सियासी सूरत हाल यह है कि हिटलर और मुसोलिनी दोनों हंगरी के सियासतदानों पर खूब रुपया सर्फ कर रहे हैं और नाज़ी और फासी प्रोपेगेंडा ज़ोरों पर हो रहा है। हुकूमत नाज़ी किस्म की है और मज़दूरों और किसानों पर काफ़ी सख्तियाँ जायज़ रखती है, मगर फिर भी Germany और इटली से खाइफ है। कभी एक तरफ झुकती है और कभी दूसरी तरफ। हंगरी को शिकायत है कि पिछली जंग में उसके बाद सूबे रोमानिया के हवाले कर दिए गए थे। उनकी वापसी का मुतालबा आजकल ज़ोर शोर से हो रहा है और हिटलर और मुसोलिनी के एजेंट दोनों उससे पूरा फ़ायदा उठा रहे हैं। रोमानिया, दस November. Budapest में दो दिन क़याम करने के बाद रात की ट्रेन से रवाना होकर आज सुबह रोमानिया के सबसे बड़े शहर Bucharest पहुंचा। Bucharest पहुंचते ही पहली ही ट्रेन में से तेल के कुएं नजर आए। कहीं कहीं देखा कि फालतू तेल के जोहड़ बन गए हैं। रोमानिया में तेल की कसरत है, क्योंकि मुल्क गरीब है, इसलिए बरतानिया, फ्रांसीसी, अमेरिकन और जर्मन सरमाएदारों ने तेल के ठेके ले रखे हैं। उन तमाम मुल्कों को रोमानिया के इस तेल की सख्त ज़रूरत है, खुसूसन Germany को, इसलिए कि हिटलर की जंगी मशीनों के लिए तेल यहीं से दरियाए दन्यूब के रास्ते जाता है। अगर किसी दिन रोमानिया यूरोप की खाना जंगी में फंसा तो उसकी वजह यही फालतू तेल होगा। तेल के चश्मों को जंग की आग से दूर रखना चाहिए। मालूम नहीं किस वक्त भड़क उठे। हंगरी में भी मुफलिसी है, मगर रोमानिया में जो हालत देखी वो उससे भी अबतर है। नवंबर की सर्दी में किसानों के गरीब बच्चे मैले चीथड़ों में ठिठुरते हुए रेलवे स्टेशनों पर सेब बेचते नजर आते हैं। उनके चेहरों पर भूख और मुसीबत के निशान पड़े हुए हैं। Bucharest खासा अच्छा शहर है, मगर यहाँ भी जहालत, गुर्बत, गंदगी और भिखमंगों की कसरत है। हिंदुस्तान के बाद अगर मैंने किसी मुल्क में इतनी मुफलिसी देखी है तो वो रोमानिया है। हंगरी की इक्तिसादी हालत के ज़िम्मेदार वहाँ के ज़मींदार हैं। रोमानिया में ज़मींदारों से ज़्यादा खून चूसने वाली जमात फ़ौजी अफसरों की है, जो हर जगह भड़कदार वर्दियाँ पहने अकड़ते हुए नजर आते हैं। मुल्क की दौलत का ज़्यादातर हिस्सा इनकी रंग रलियों पर खर्च होता है। नाज़ी प्रोपेगेंडा की वबा रोमानिया में भी फैली हुई है। अक्सर सियासतदान और हुकूमत के बड़े अफसर हिटलर से तनख्वाह पाते हैं। नाज़ी ख्यालात रखने वाली कई जमातें भी हैं जिनके मेंबर शोरिश करते रहते हैं। तालीम बराए नाम है। अखबारात की आज़ादी सल्ब है। जासूसों के खौफ से कोई ज़बान नहीं खोल सकता। मजदूर और किसान मुनज़्ज़म नहीं हो सकते। गरज पूरा नाज़ी माहौल मौजूद है, मगर बादशाह कैरल ये फैसला नहीं कर सका कि बरतानिया का साथ दे या Germany का। दोनों हुकूमत से साजबाज हो रही है। जब तक रोमानिया में तेल के ज़ख़ीरे मौजूद हैं, सब हुकूमतों की आंखें इस मुल्क पर लगी रहेंगी। मगर आज ऐसी खबर मिली है जिससे फ़िलहाल तमाम दुनिया की तवज्जो तुर्की की तरफ मबजूल हो गई है। आज सुबह मौजूदा तुर्की का मेमार, तुर्कों का महबूब लीडर और हुक्मरान अतातुर्क कमाल इस दुनिया से कूच कर गया। मैं पहली ट्रेन से इस्तांबुल के लिए रवाना हो रहा हूँ।
Musafir Ki Diary. अभी आप सुन रहे थे नॉवेल निगार, कहानीकार और filmdirector Khwaja Ahmad Abbas के इस safarnama का सत्रहवां एपिसोड। पेश कर रहे थे Pervaiz Alam. Cineink के सभी पॉडकास्ट दुनिया के बड़े नेटवर्क्स पर मौजूद हैं। आप हमारी वेबसाइट पर आइए, जहां आपको न सिर्फ हमारे सभी प्रोग्राम सुनने को मिलेंगे, बल्कि उनके मुतालिक आपको दीगर तफसीलात भी पढ़ने को मिलेंगी। हमारा पता है W W W dot Cineink dot com.